इस पार्दा के लिए विनेश का वजन 50 किलोग्राम होना अनिवारे था यू डबलुडबलु के नीमों और विनीमों के अनुसार सभी प्रतियोगिताओं के लिए सब्बंदित स्रेणी के लिए प्रतिक सुबह वजन माप का अयूजन किया जाता है अनुचेद अग्यार के अनुसार यदि कोई एथलिट वजन माप प्रथम अत्वा दियुती में भाग नहीं लेता है अत्वा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिताओं से बाहर कर दिया जाता है और बीना किसी रेंग के अंतिमस्थान पर रखा जाता है साथ अगस्ट दोजार चोविश को पच्चास किलोग्राम महिला कुस्ती के लिए वजन का निद्धरन साथ बज़ के पंद्र मिनिट और साथ बज़ के तिस मिनिट पेरिश समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया था विनेश का वजन पच्चास किलो सो ग्राम पाया गया इसलिए वेस पर्दा के लिए अयोग्य गोशित की गई इस मामले को लेकर पार्ती ओलंपिक संग ने आंतराश्टी कुस्ती संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्ती ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उचित एक्षन देने के लिए भी उसको कहा गया था विनेश मंगलवार 6 अगस्ट को तीन मुकाबले जित कर 50 केजी रेस्लिंग ओलंपिक में फाइनल में पहुचने वाली पहली भारती महिला रेस्टर बनीत सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवाल गुजमान लोपेजी को क्वार्टर फाइनल में उक्रेन की ओक्साना लिवाच और प्री क्वार्टर फाइनल में वर्ल्ड चेंपियन जापान की यूई सुसाकी को 3-2 से मात दी थी उन्हें बुद्वार 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमेरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तुँ सहायता का प्रशन है पारत सरकाने विनेश फोगात की उनकी आवशक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है उनके लिए पार्सनल स्टाप भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेत्र के विशशग्य है उनके साथ हंगरी के विख्याद कोच ओलेर अकोस और फिजियो अर्श्विनी पार्टी हमेशा रहते है इनको ओलम्पिक के लिए इनके अतिरिक्त व्यक्तिकत सहायक स्टाप ज अलेर अकोच कोच के रुप में उसके साथ थे वेन पैट्रिक लॉंबार्ट स्टैंथ और कंडिशनिंग विशशग्या अश्मिनी जीवन पाटील फिजियो थेरापिस्ट मयंक सिंग गरिया स्टैंथ और कंडिशनिंग विशशग्या शुबम और अर्विंद स्पारिंग इनको पेरिस ओलंपिक चक्र के लिए कूल 70,45,775 की वित्ती सहाइता दी गई है जिसका विवरण इस प्रकार है स्पेन के ग्रेट पिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती सहाइता साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई 2024 10 दिन तक मेड्रीट स्पेन के आंतराष्टी प्रस्रिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त वित्ती सहाइता इसके अलावा फ्रांस के बुलाई सुमेर में पूर्व ओलंपिक प्रस्रिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहाइता की है 2024 आंतराश्टी कुस्ति संग 2nd Raking Series में 6 जुन से 9 जुन 2024 चार दिन तक बुड़ा पेश्ट हंगरी में भाग लेने के लिए और 10 जुन से 21 जुन 2024 तक Tata Olympic Center हंगरी में आंतराश्टी प्रशेक्शन शिदिर के लिए अतिरिक्त सहायक स्टाप के लिए वित्ती सहायता की है Strength or Air Condition Coach Mr. Y. N. Patrick Lombard के लिए Tata Olympic Center हंगरी में 10 जुन से 21 जुन 2024 तक आंतराश्टी प्रशेक्शन शिदिर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है 13 जुन 2023 से 16 जुन 2023 चार दिन तक बुड़ापेश्ट हंगरी में 4 रेंकिंग सीरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुन 2023 सोलो दिन तक बुड़ापेश्ट हंगरी में प्रशेक्शन शिदिर हेतू इसको वित्ती सहायता की है वेमेकें बुलगेरिया में 10-11-2022 से 3-12-2022 तक प्रशेक्शन के लिए वित्ती सहायता दी है उनके रहाय प्रकिर्या के लिए आवर्शक उप्तर खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है 2020 टोक्तो ओलम्पिक चक्र में एक करोड 13,098,224 रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था 224 पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक क्वाडियम स्कीम में 53,35,746 और वार्शी ट्रेनिंग अवन्स पर्धा केलेंडर में 17,10,000 पूल मिला के 17,45,75 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा गया से रगु नंदन राओ ओलम्पिक चीम में में प्राऑ़ जायन देफेला कर तूम आर्थिक उसक्षमारा करन करता है